शादीशुदा महिला को भगा ले गया युवक,पति ने पुलिस से लगाई पत्नी को वापस दिलाने की गुहार। shivpuri जिले के सिरसोद थाना क्षेत्र अंतर्गत आने वाले रोंदा गांव से एक शादीशुदा महिला घर से चालीस हजार रुपए नकदी, सोने चांदी के गहने और पुत्र को लेकर प्रेमी के साथ भाग गई। पत्नी ने शुक्रवार को इसकी शिकायत पुलिस अधीक्षक कार्यालय में दर्ज कराते हुए पुलिस से पत्नी, पुत्र, नकदी रुपए और गहने वापस दिलाए जाने की गुहार लगाई है, जिस पर एसपी ऑफिस से पीड़ित का आवेदन सिरसोद थाने को फॉरवर्ड कर जांच कर कार्रवाई के निर्देश जारी किए गए हैं। जानकारी के अनुसार सिरसोद थाना क्षेत्र के रोंदा गांव के रहने वाले पीड़ित पति ने बताया कि करीब तीन माह पहले उसकी पत्नी को ग्राम खरई थाना तेंदुआ का निवासी शिव कुमार जाटव बहला फुसलाकर अपने साथ भगा ले गया था। तभी से उसकी पत्नी और बच्चा शिव कुमार जाटव के साथ रह रहे हैं। पीड़ित ने बताया कि आरोपी खतरनाक प्रवृत्ति का है और मुझे और मेरे परिवारजन को जान से मारने की धमकी दे रहा है। मेरी पत्नी व मेरे बेटे अभी की जान खतरे में है। पीड़ित ने पुलिस अधीक्षक कार्यालय में शिकायत दर्ज कराते हुए पुलिस से पत्नी को वापस दिलाए जाने की गुहार लगाई है।
क्या नाम है तुम्हारा?
नाम रंजीत जाटव,
कौन से गांव के हो?
निवासी रोदा,
कौन से थाने में आता है ये?
सिरसौद।
अच्छा, क्या समस्या लेके एसपी ऑफिस पे आए थे?
समस्या ये लेके आए थे, मेरी मिसेज को शिव कुमार जाटव ले जाए तीन महीने हो चुके हैं सर, और मेरा बच्चा उसके सिंह और बेला भुसला कर फिसला करके ले गया सर।
ये शिव कुमार जाटव कौन?
मनियर से
शिव कुमार कहाँ का है?
खरई का रहने वाला है, रोदा का।
और तुम कहाँ के हो? रोदा के। तो इनके आपस में जैसे तुम्हारी पत्नी से उसके संबंध कैसे हुए?
मोबाइल द्वारा सर मनियर में आता रहता था वो, इसने रूम
मनियर में, मनियर में आपका क्या है?
मनियर में मेरी ससुराल थी।
अच्छा, वो सब उनकी आपकी पत्नी की ससुराल में आता रहता था।
हाँ।
तो तीन महीने पहले ले गया, तो आपने थाने में रिपोर्ट नहीं की थी इसकी?
ले की थी सर।
तो पुलिस वाले ने क्या किया?
पुलिस वाले के सामने बयान करके गई थी, मैंने कोई कसम नहीं किया सर।
अच्छा, इस टाइप का।
हाँ।
अब कहाँ रह रही है आपकी पत्नी?
अब पत्नी रह रही शिव कुमार के सिंह है, नाजायज संबंध पे खराई।
अच्छा, खरई में रह रही है।
हाँ।
अब आप क्या चाहते हो?
मेरा बच्चा चाहता हूँ, मेरा पैसा चाहता हूँ, मेरी जेवर चाहता हूँ सर।
कितने पैसे ले गई थी आपके?
चालीस हज़ार रुपये नगद।
और जेवर कितने का हुआ?
जेवर मेरा होगा दो लाख रुपए का।
दो लाख रुपए का जेवर।
हाँ।